पांच सो सालों का इंतजार हुआ खत्म भव्य मंदिर में विराजे श्री राम मंदिर में राम लला की हुई प्राण प्रतिश्ठा असंख्य राम भक्तों के तप त्याग बलिदान का फल मिल गया सदियों का संकल्प पूरा हुगया पांच सो सालों का संघर्ष सफल हो गया जब आयोध्या के नवनिर्मित भव्य दिव्य और अलावकिक श्री राम मंदिर में राम लला विराजमान हुए प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी सुनहरे कपड़े पहन कर राम मंदिर पहुँचे राम मंदिर में प्रवेश करते समय पीम नरेंद्र मोदी अपने हाथ में चांदी का छट्र और वस्त्र लिए हुए थे छट्र और वस्त्र के साथ प्रधान मंत्री मोदी नंगे पाउं थे इस दोरान दर्शक दीरगा में बैठे साधू और संत काफी उत्साहित नजर आ रहे थे इन अद्भुत और अविश्वस्निय तस्वीरों में आप देख सकते हैं के राम मंदर के गर्भ ग्रिह में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रान प्रतिष्ठा के लिए अभिजीत मूर्त में पूजा अर्चना की मंत्रो चार और शंखनाद के बीच पीएम मोदी के सम्मुख रामलला की प्रान प्रतिष्ठा हुई उनके ठीक बगल में राश्ट्रे स्वयम सेवक संग के प्रमुख मोहन भागवत बैठे थे पूरे विधिविधान से पूजा अर्चना की गई 84 सेकिंड के मूर्त में पीम मोदी ने रामलला की प्रान प्रतिष्ठा की रामनगरी आयोध्या जैश्व्री राम की नारों से गुण जुठी राममंदर परिसर में हेलिकॉप्टर से पुष्ट पवर्शा की गई प्रधान मंतरी मोदी ने रामलला की चरणों में कमल अर्पित किया राम लला की प्राण प्रतिष्ठा के बाद प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी ने आरती भी की उनके साथ साथ आमंतरी तदिथियों ने भी आरती की ये नजारा अपने आप में काफी मनमोहग था बाल राम की प्राण प्रतिष्ठा पूरी होने के बाद पीम नरेंद्र मोधी मंदिर में साश्टांग दंडवत हुए उन्होंने भगवान राम को प्रणाम किया इस दोरान वो भावुक भी दिख रहे थे भव राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा के दोरान अस्थाई राम मंदिर के राम लला को भी सामने रखा गया जैसा कि आप इन तस्वीरों में देख सकतें प्राण प्रतिष्ठा के बाद इस इतिहासिक पल का गवा बनने के लिए देश भर से नेता, अभिनेता, साधू, संत पहुँचे रामलला की प्रान प्रतिष्ठा के साथ ही 22 जनवरी 2024 की तारीख इतिहास में सुनहरे अक्षरों में धर्ज हो गई है सूरिया समाचार के लिए ब्यूरो रिपोर्ट